साथियों नमस्कार। साथियों, देश में आजकल एक नैरेटिव चल रहा है कि भारत में डिक्टेटरशिप आ गई है। कोई कहता है कि भारत की Democracy खतरे में है, कोई 55 साल का युवा नेता कहता है कि देश में लोकतंत्र खतरे में आ चुका है, किसी को modi बहुत बड़ा हिटलर नजर आता है। लेकिन ये जितने भी लोग हैं ये सभी वही लोग हैं जो किताबें, गूगल, रिसर्च कभी नहीं पढ़ते। अगर ये किताबें पढ़ते, इतिहास पढ़ते तो इन्हें पता चल जाता कि वास्तविकता क्या थी। आज अगर आप इतिहास को अच्छे से देखेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि जिस गांधी फैमिली को या कांग्रेस की पार्टी के लीडर्स को जनता फॉलो कर रही है ब्लाइंडली, इन नेताओं को अंग्रेजों ने प्लांट किया था एक साजिश के तहत, एक सोच के तहत। अंग्रेजों की सोच अगले 100 साल तक सोच रही थी और हम लोग इतने ज्यादा अंधे हो चुके हैं कि कोई वीडियो में कुछ भी कह देता है हम उस बात को मान लेते हैं। अगर आपको इस बात की सच्चाई ही जाननी है तो आप डॉक्यूमेंट देखिए। देखिए द प्रिंट का दिखा रहा हूं, कई लोग हैं इसको बड़ा प्रमाणित मानते हैं। इसने ही खबर छापी थी कुछ समय पहले और इस खबर के अनुसार जो कांग्रेस के डॉक्यूमेंट हैं, हमारे आपके नहीं, कांग्रेस के डॉक्यूमेंट, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है। देखिए, A perusal of Congress party documents shows that despite Gandhiji having made his choice known, 12 of 15 state committees nominated Patel for party president. ये बाकायदा कांग्रेस के डॉक्यूमेंट में लिखा है। बात ये लिखी है कि जब भारत आजाद होने वाला था 1945 में, उस वक्त भारत में कुछ कांग्रेस की कमिटीज थी जो अलग-अलग प्रांतों में थी, टोटल 15 थी। उन कमिटीज से ये पूछा गया था कि आपके हिसाब से कांग्रेस का प्रेसिडेंट किसे बनना चाहिए भारत की आजादी के बाद। इन 15 में से 12 कमिटीज ने जो नाम प्रेफर किया था वो था Sardar Vallabhbhai Patel का। 3 कमिटीज ऐसी थी जिन्होंने कोई भी नाम नहीं लिया था और एक भी कमेटी ऐसी नहीं थी जिसने nehru का नाम लिया था। आप बात समझना, मैं इतिहास की बात कर रहा हूं विद प्रूफ। लोगों को प्रूफ देखने का बड़ा शौक होता है। कोई भी कमेटी ऐसी नहीं थी जिसने nehru जी का नाम लिया हो, लेकिन ये गाँधी जी थे जिन्होंने आचार्य कृपलानी जी को बुलाया और कहा कि कृपलानी जी बात सुनिए, ये जितनी भी कमिटीज हैं सबके पास जाइए और सबसे कहिए कि आपने जो चॉइस दी है sardar patel की, उस चॉइस को बदलें और nehru जी की चॉइस दें या nehru जी को स्वीकार करें भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए भी भविष्य में और फिलहाल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनने के लिए। nehru ही हमारे नेता होंगे और ये मेरी चाह है, ऐसा बोल देना सबसे कि गाँधी जी चाहते हैं ऐसा हो। अब बताइए, क्या Democracy थी? Democracy का तो मतलब होता है कि जनता जो कहे वो करो, या तो जनता ने या कमिटीज ने जो कहा उसको आपने माना ही नहीं। क्या ये Democracy है? पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, गाँधी जी ने 1934 में यह कह दिया था कि मैं कांग्रेस का सदस्य नहीं हूं और मैं किसी भी तरह से कांग्रेस की एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं करूंगा, मैं अपना एक अलग इंडिविजुअल स्टेचर अपनाऊंगा। अब गाँधी जी 1945 में या 46 में, जब 29 अप्रैल 1946 को गाँधी जी ये कह रहे हैं कि पार्टी का अध्यक्ष nehru होंगे, किस हैसियत से कह रहे हैं?
गांधी जी किस पद पर थे कि ये बात कह पा रहे थे? गांधी जी अहिंसा के उस समय प्रतीक थे, गांधी जी आदर्शों के प्रतीक थे, गांधी जी हम सब के लिए सम्माननीय हैं, लेकिन गांधी जी की ये बात किस हद तक वैलिड है कि किसी पद पे ना होते हुए, किसी पोजीशन पे ना होते हुए आप पूरा का पूरा एक डिसीजन बदल रहे हैं? और ये लोकतंत्र कहाँ है कि लोग नाम किसी और का दे रहे हैं, आप सेलेक्ट किसी और को कर रहे हैं? अब इसकी कहानी जानिए। जब गांधी जी ने नेहरू जी को यह बताया कि देखो भाई नेहरू जी पंद्रह पर्चियाँ हमने मंगाई थी, पंद्रह पर्चियों में से आपका नाम एक भी पर्ची पे नहीं आया, अब आप बताओ क्या किया जाए। और बारह पर्चियाँ ऐसी हैं जिस पर Sardar Patel का नाम आया है। Sardar Patel वो व्यक्ति हैं जिसने गुजरात में डेवलपमेंट का बहुत काम किया है, गुजरात में कई आंदोलन चलवाए जो कि सक्सेसफुल रहे, 1928 में चलवाया। Sardar Patel कई बार पार्टी के अध्यक्ष भी रहे हैं। Sardar Patel कई प्रांतों के जो राजा हैं उनके टच में हैं। Sardar Patel काफ़ी स्वीकार्य हैं लोगों में और Sardar Patel काफ़ी ज़्यादा मजबूत नेता है। नेशनलिज्म उनके अंदर है, उनके लिए देश पहले है, बाकी सब बाद में है, इसलिए लोग Sardar Patel का नाम ले रहे हैं। नेहरू जी ने कहा कि देखो भाई गांधी जी ऐसा है, लोग किसका नाम ले रहे हैं किसका नहीं ले रहे हैं, मुझे लेना देना नहीं है, आप या तो मेरा नाम सजेस्ट कर दो, वरना मैं कांग्रेस को तोड़ करके अगली एक पार्टी बना लूंगा, दूसरी पार्टी बना लूंगा, उसका नेता बन जाऊंगा, फिर वहां से मैं देश का प्रधानमंत्री बन सकता हूं, आप मेरी टेंशन मत लो। गांधी जी ने कहा यार ये तो बड़ी दिक्कत है। गांधी जी ने Patel साहब को बुलाया, Patel साहब आइए। तो Patel साहब देखिए पंद्रह पर्चियों में से बारह पर्चियों में आपका नाम निकला है, नेहरू जी का एक में भी नाम नहीं निकला, लेकिन नेहरू जी का मानना ऐसा है कि उनको पार्टी का अध्यक्ष बनना है और बाद में आगे जाके प्रधानमंत्री बनना है, आपको नहीं चाहते वो प्रधानमंत्री या अध्यक्ष के रूप में देखना। तो Patel जी ने पता है क्या कहा? Patel जी ने कहा कोई बात नहीं गांधी जी, अगर आपको लगता है कि नेहरू जी को बनना है और आप भी इसमें स्वीकार रहे हैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। Patel जी उस लेवल के आदमी थे। इस लेटर में, इस न्यूज आर्टिकल में भी लिखा हुआ है कि Patel जी ने साफ साफ ये कहकर के चीजें छोड़ दी कि मुझे इन मेटेरियलिस्टिक चीजों से लेना देना नहीं है, ये पद वद कुछ नहीं होता, जो होता है देश होता है। ये Patel जी ने कहा था। और आप जानते हैं ये पूरी साजिश क्या थी? ये साजिश थी अंग्रेजों की। एक्चुअल में अंग्रेज नेहरू जी को पसंद करते थे। ब्रिटिशर चाहते थे कि उनके जाने के बाद इस देश में जो सत्ता संभाले वो नेहरू जी संभाले, क्योंकि नेहरू जी की जो सोच है वो ब्रिटिशर से काफी ज्यादा मैच करती थी। और Patel जी काफी टफ नेता थे, वो देश को पहले देखते थे, वो बाकी चीजों को नहीं देखते थे। तो अंग्रेजों का मानना ऐसा था कि अगर हम देश छोड़ के चले जाएंगे तो अगर Patel जी को नेता बना दिया तो देश पर हमारी काबू नहीं रहेगी, देश पर हमारी पकड़ नहीं रहेगी। इसलिए देश पर पकड़ रखनी है तो ऐसा नेता रखो जो हमारी बात सुने और हमारे अकॉर्डिंग चले, और वो नेता नेहरू जी ही हो सकते थे। अब आप कहोगे नेहरू जी को हम क्यों ऐसे बोल रहे हैं? क्योंकि Patel जी का योगदान यह कहता है कि आज अगर भारत एक यूनाइटेड भारत है तो इसमें Patel जी का ही हाथ है। पहले यह देश कई सारी रियासतों में हुआ करता था, साढ़े पांच सौ रियासतें थीं इस देश में, यानी कि हर रियासत अगर अपने आप में देश बनना चाहती तो बन सकती थी। ये देश भी अफ्रीका कॉन्टिनेंट की तरह हो जाता जहां पर अलग अलग स्टेट होने के बजाय अलग अलग देश बन जाते, लेकिन इनको देश नहीं बनने दिया। इन सबसे बात करी, सभी राजाओं को कन्विंस किया और पटेल जी ने सबको भारत में मिलाया। केवल तीन प्रदेश थे, तीन प्रोविंस थे, प्रांत थे जो भारत में डायरेक्टली नहीं मिल रहे थे, एक हैदराबाद, एक जूनागढ़ और एक जम्मू कश्मीर। हैदराबाद और जूनागढ़ को भी पटेल जी ने अपने कभी पुलिस एक्शन से तो कभी रेफरेंडम से मिलवा लिया, जूनागढ़ को रेफरेंडम से, हैदराबाद को पुलिस एक्शन से देश में मिलवा लिया, लेकिन जम्मू कश्मीर को नहीं मिलवा पाए थे, क्योंकि जम्मू कश्मीर में जब वो जा रहे थे ऑपरेशन चलाने के लिए पटेल साहब, तो नेहरू जी ने रोक दिया था। अगर वो जम्मू कश्मीर का मसला उस वक्त पटेल जी सुलझा रहे होते तो जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा होता पूरी तरह से। जो पीओके आज कब्जा लिया है उसने, वो कभी नहीं कब्जा पाता। जम्मू कश्मीर में 370 लगी रही, उसका अलग संविधान रहा, वो कभी नहीं हो पाता। जम्मू कश्मीर ठीक वैसा ही हो जाता स्टार्टिंग से ही, जैसा आज उत्तर प्रदेश है या मध्य प्रदेश है या कोई और प्रदेश है। ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वहां पर नेहरू जी आ गए बीच में। उसी प्रकार से चाइना को लेकर के पटेल जी का रुख बड़ा टफ था। चाइना को पटेल जी पसंद नहीं करते थे, लेकिन नेहरू जी चाइना को हमेशा से पसंद करते थे। इसलिए जब भारत का Aksai chin चाइना ने कब्जा लिया बासठ में, तो नेहरू जी ने कहा कोई बात नहीं, जाने दो, वैसे भी रेगिस्तान है, हमारे किस काम का। जो परमानेंट सीट यूएनएससी में भारत को मिलने वाली थी, जी हाँ भारत को मिलने वाली थी, नेहरू जी ने कहा कि भारत को नहीं चाहिए, एक काम करो चाइना को दे दो, ये ज्यादा ठीक है। भारत चीनी भाई भाई, ये नारा नेहरू जी का था। जिस ग्वादर पोर्ट पर आज चाइना सीपेक बनाता हुआ आ रहा है pakistan में, वो ग्वादर पोर्ट पहले ओमान के पास हुआ करता था। फिर 1957 में ओमान ने उसकी बोली लगाई थी, उस बोली में pakistan ने पैसे दिए और वो ग्वादर पोर्ट pakistan का हो गया। उस ग्वादर पोर्ट पर बोली लगाने से पहले ओमान ने जवाहरलाल नेहरू जी से बोला था कि आप इसको खरीदना चाहते हैं क्या? नेहरू जी ने बोला हम क्या करेंगे, खरीद के छोड़ो इसे। और वही ग्वादर पोर्ट आज जो है चाइना के लिए इतना स्ट्रेटेजिक लोकेशन बन चुका है कि चाइना उस जगह से पूरी दुनिया में कब्जा करना चाहता है, मिडिल ईस्ट के पास से। उसको नेहरू जी ने जाने दिया। यहां पर हमारे जैन समुदाय के लोग उस ग्वादर पोर्ट को खरीदने को तैयार थे, लेकिन नेहरू जी ने उनसे कह दिया कि छोड़ो क्या करोगे, तो फिर वो जो है pakistan ने खरीद लिया। कच्छथीवु द्वीप, कच्छथीवु द्वीप जो भारत और श्रीलंका के बीच में विवादित है, ये पहले भारत का हिस्सा हुआ करता था। इसे भी नेहरू जी ने कह दिया था कि अरे यार क्या फालतू की चीजों में लगे हुए, छोड़ो उस द्वीप को। और उन्होंने तो छोड़ा था ऐसे ही, एक आरटीआई में खुलासा हुआ ये, उन्होंने तो ऐसे ही छोड़ दिया था और उसको बाद में ऑफिशियली दे दिया इंदिरा गांधी जी ने कि श्रीलंका रख ले, कोई दिक्कत नहीं है। Aksai chin गया, कच्छथीवु गया, ग्वादर गया, और ऐसे ही अंडमान निकोबार के आइलैंड्स में से भी कुछ आइलैंड पकड़ा दिए थे म्यांमार को कि तुम रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बताइए, इस तरह की नीति रखने वाले चाचा नेहरू अंग्रेजों की पसंद थे। इसलिए अंग्रेज नहीं चाहते थे कि Sardar Patel इस देश के प्रधानमंत्री बने, क्योंकि Sardar Patel प्रधानमंत्री बन जाते तो ये देश कब का एक विकसित देश बन चुका होता। देश फिर ये लेगेसी जो स्टार्ट हुई ना नेहरू के बाद इंदिरा गांधी, इंदिरा के बाद राजीव गांधी, राजीव के बाद राहुल गांधी, सोनिया गांधी, गांधी गांधी, ये सब जो चलता चला आया इतने साल तक मामला, जाहिर सी बात है कि ब्रिटिशर्स का इस पर इन्फ्लुएंस रहा होगा, अमेरिका का रहा होगा, और देशों का रहा होगा।
इस तरह से ब्रिटिशर्स ने लंबा प्लान खेला था। और हम और आप इसी बात में लगे हुए हैं कि modi डिक्टेटर है। बात modi को सपोर्ट करने या ना करने की नहीं है, बात इतिहास जानने की है। जब इतिहास जानेंगे तो पता चलेगा कि खेल खेला कहाँ से जा रहा है। बाहर से कुछ खिलाड़ी खेल खेल रहे हैं हमारे देश के प्लेयर्स का इस्तेमाल करके। अब डिक्टेटरशिप कहाँ है, Democracy कहाँ है, देश किसने बेच दिया, इमरजेंसी लगी इंदिरा गांधी के टाइम पर, वो क्या था इमरजेंसी, क्या Democracy थी नहीं थी? इन सब पे विचार होना चाहिए, डॉक्यूमेंट्स देखने चाहिए। कुछ लोग, कुछ यूट्यूबर्स और कुछ नैरेटिव में ऐसे बह जाते हैं कि बस उनको लगता है वही सत्य है। सत्य नहीं है, डॉक्यूमेंट्स देखेंगे तो सत्य पता चलेगा। जय हिंद।